इकोनॉमिक्स वर्चुअल क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आज हम भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास के अंतर्गत आर्थिक सुधार जो 1991 से किए गए थे उसकी संपूर्ण समीक्षा हम यहाँ पर करेंगे। हाँ तो प्यारे बच्चों, आज हम पार्ट तीन, जिसको हम बोलते हैं उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण एक समीक्षा, इसका अध्ययन करेंगे। और इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि 1991 के बाद भारत में जो आर्थिक सुधार किए गए उसकी पृष्ठभूमि से हम परिचित होंगे। उसके बाद आर्थिक सुधार नीतियों को हमारे देश में कैसे आरंभ किया गया उसकी प्रक्रिया को जानेंगे। वैश्वीकरण की प्रक्रिया और भारत के लिए निहितार्थ से परिचित होंगे कि वैश्वीकरण प्रक्रिया हमारे लिए उपयुक्त है कि नहीं और इसका पूरे विश्व में क्या प्रभाव पड़ रहा है। विभिन्न क्षेत्रों को पर सुधार प्रक्रिया के प्रभाव को भी हम इस पार्ट में जानेंगे। तो इस पार्ट में हम ये चार जो टॉपिक है हम इसको एक एक करके अध्ययन करेंगे। के आर नारायण जो भारत के पूर्व राष्ट्रपति थे, उन्होंने कहा, आज के विश्व में आम सहमति है कि केवल आर्थिक विकास ही सब कुछ नहीं है तथा सकल घरेलू उत्पाद ही समाज की प्रगति का एकमात्र अनिवार्य सूचक नहीं है। उनका कहने का मतलब है कि किसी देश की आर्थिक विकास की जो प्रक्रिया है या आर्थिक विकास को हम केवल सकल घरेलू उत्पाद से ही नहीं नाप सकते, ये कोई अनिवार्य सूचक नहीं है। इसका कहने का मतलब है कि और भी फैक्टर हो सकते हैं जिससे हम किसी भी देश के आर्थिक विकास को जान सकते हैं। तो इस पार्ट से पहले पूर्व के पार्ट में आपने पढ़ा कि भारत ने आज़ादी के बाद से मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया। मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या होती है? ऐसी अर्थव्यवस्था जहां पर निजी निजीवाद तथा समाजवाद दोनों की विशेषता पाई जाती है, अर्थात उत्पादन के साधनों पर निजी व्यक्ति तथा सरकार दोनों का बराबर अधिकार होता है। इस व्यवस्था के अंतर्गत हमारे देश का जब ये व्यवस्था लागू हुई, उनका मुख्य उद्देश्य था कि देश का तेजी से आर्थिक विकास किया जाए। लेकिन 1991 से पहले तक हमारे देश में जो आर्थिक विकास की प्रगति होनी चाहिए थी वह उतनी अच्छे ढंग से नहीं हो पाई। कृषि उत्पादन में भी ज़्यादा उन्नति नहीं हो पाई और जिसका प्रभाव ये पड़ा कि भारत की जो आर्थिक विकास की प्रक्रिया प्रक्रिया थी वो धीरे धीरे अवरुद्ध हो गई, मतलब उसमें कमी आने लगी। जिसका परिणाम क्या हुआ कि 1991 में भारत में आर्थिक संकट आया। भारत में विदेशी ऋणों का भार बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और सरकार अपने विदेशी ऋण के भुगतान करने की स्थिति में भी नहीं थी। पेट्रोलियम आदि आवश्यक वस्तुओं के आयात के लिए सामान्य रूप से हमेशा विदेशी मुद्रा को रिजर्व में पंद्रह दिनों के लिए रखना पड़ता है। विदेशी मुद्रा अधिकतर अमेरिकन यूएस डॉलर को बोला जाता है, क्योंकि वर्ल्ड में अधिकतर व्यापार अमेरिकन यूएस डॉलर के माध्यम से ही किया जाता है। तो जो विदेशी मुद्रा थी हमारे देश में वो केवल पंद्रह दिन का ही स्टॉक बचा था और उससे केवल आवश्यक वस्तुओं को ही आयात किया जा सकता था। तो ये बहुत बड़ा संकट था और इस संकट को और बढ़ाया कि कीमतों ने, कीमतों में जो वृद्धि हुई उसने इस संकट को और गहरा बना दिया। अच्छा, सरकार के पास इस नीति से निपटने के कोई साधन नहीं थे। तो इस आर्थिक संकट के लिए सरकार को अपनी नई आर्थिक नीति पर विचार करने के लिए विवश होना पड़ा। 1980 तक भारतीय अर्थव्यवस्था का जो प्रबंध था वो सही ढंग से नहीं किया गया। अकुशल लोगों का प्रबंध कहा जा सकता है, जिसके कारण भारत का जो आर्थिक विकास था वो तेजी से नहीं बढ़ा, बल्कि विदेशी कर्ज जो भारत ने अन्य देशों से लिए थे वो बढ़ते चले गए और सरकार की जो करों से आय थी वो कम हुई और उसके व्यय बढ़ गए और सरकार के जो उद्यम होते हैं, सरकारी उद्योग होते हैं, उसके माध्यम से भी सरकार की आय नहीं बढ़ पाई। जब व्यय आय से अधिक हो तो सरकारी बैंक जनमानस तथा अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थाओं से उधार लेने को बाध्य होना पड़ता है जब सरकार के खर्च बढ़ जाते हैं। तो इस प्रकार सरकार क्या करती है, घाटे का वित्तीय प्रबंध कर लेती है। घाटे घाटे का वित्त वित्तीय प्रबंध का मतलब होता है कि सरकार अपने घाटों को पूरा करने के लिए या तो कर्ज ले या अधिक मात्रा में नोट छापे या लोगों से ऋण ले। कच्चे तेल के आयात के लिए हमें डॉलर में भुगतान करना होता है और ये डॉलर हम अपने उत्पादन के निर्यात द्वारा ही प्राप्त कर सकते हैं। मतलब हम विदेशी मुद्रा, जिसको हम यूएस डॉलर भी बोलते हैं, उस मुद्रा को प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना होता है, हमें अपने निर्यात बढ़ाने पड़ते हैं। निर्यात बढ़ाएंगे तभी तो हम पैसे कमाएंगे। इस अवधि में सरकार की विकास नीति की आवश्यकता रही, क्योंकि राजस्व कम होने से बेरोजगारी, गरीबी, जनसंख्या विस्फोट आदि के कारण सरकार को अपना जो व्यय था वो बढ़ता चले गया। तो सरकार ने व्यय के कारण अतिरिक्त राजस्व की उनको प्राप्ति नहीं हो पाई। सरकार को प्रतिरक्षा, सामाजिक क्षेत्रों में संसाधनों पर अधिक मात्रा पर खर्च करना पड़ रहा था। सुरक्षा भी बहुत महत्वपूर्ण हर देश की और संसाधन, और सरकार के पास राजस्व की कमी हो गई और सार्वजनिक उद्यम उद्योगों से भी आय नहीं हो पा रही थी क्योंकि वो भी घाटे में चल रहे थे। तो ऐसे में सरकार को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से कर्ज लेना एक उपाय सूझा। सरकार के अनावश्यक खर्चों को नियंत्रण करने के लिए सरकार ने कोई प्रयास नहीं किया। 1980 के बाद की घटना है ये। और सरकार के जो आयात थे वो लगातार बढ़ते गए, बल्कि निर्यात कम हुए। तो आयात निर्यात का अंतर ही तुम्हारी आय होती है। जिस देश का आयात अधिक होगा उस देश की जो आय होगी वो कम होगी, और जिस देश का निर्यात ज़्यादा होगा उस देश अधिक मात्रा में विदेशी मुद्रा कमाएगा। तो भारत में उल्टा था कि भारत में आयात बढ़ रहे थे और निर्यात घट रहे थे। अठा 1980 के दशक के अंत तक सरकार का व्यय बहुत अधिक हो गया था और ऋण के द्वारा व्यय धारण करने की क्षमता भी अधिक होने लग गई थी। आयात में वृद्धि हो रही थी, निर्यात की संवर्धन में कोई भी तालमेल नहीं बैठ रहा था। और जो हर देश के पास जो विदेशी मुद्रा होती है, जो महत्वपूर्ण मुद्रा होती है, उसका भंडार भारत में कम होते चले गए थे। जो मैंने बताया केवल पंद्रह दिन के लिए ही अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा भारत के पास बची थी, जिससे भारत आयात कर सकता था पेट्रोलियम पदार्थ और जो भी जरूरी वस्तुएं भारत को चाहिए होती थी। तो अंतर्राष्ट्रीय करदाताओं से ब्याज चुकाने के लिए भारत सरकार के पास पर्याप्त मात्रा में विदेशी मुद्रा भी नहीं बची थी। भारत सरकार ने अपने देश में आर्थिक विकास को बढ़ावा न देने के लिए कई अंतर्राष्ट्रीय बैंकों से भी लोन ले रखा था। और इतना ही नहीं, कोई भी देश और अंतर्राष्ट्रीय निवेशक भारत में निवेश नहीं करना चाहता था। मतलब कोई भी अन्य देश का उद्योगपति हमारे देश में पैसा नहीं लगाना चाहता था, क्योंकि भारत में उस समय बहुत ज़्यादा फॉर्मेलिटीज थी, कोई भी उद्योग लगाना आसान कार्य नहीं था।
ऐसी स्थिति में भारत ने अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक IBRD, जिसे विश्व बैंक बोला जाता है, वर्ल्ड बैंक, और जिसका मुख्यालय तुम्हारा अमेरिका में है, और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इनके पास भारत सरकार गई और उनसे सात बिलियन डॉलर के करीब सहायता मांगी। और इसके लिए भारत सरकार ने 200 करोड़ टन का सोना भी गिरवी रखना पड़ा था भारत को, तो तभी भारत को ये पैसा प्राप्त हुआ। लेकिन इस पैसे को प्राप्त करने के लिए सेवन बिलियन डॉलर प्राप्त करने के लिए सरकार को कई प्रकार की शर्तें विश्व बैंक ने लगाई, जैसे सरकार को उदारीकरण की नीति अपनानी पड़ेगी, निजी क्षेत्रों पर लगे प्रतिबंध हटाने पड़ेंगे और अनेक क्षेत्रों में सरकारी हस्तक्षेप कम करना होगा, जो भारत सरकार बहुत ज़्यादा करती थी। इसके साथ ये अपेक्षा की कि भारत अन्य देशों के साथ विदेशी व्यापार पर लगे प्रतिबंध हटाएगा, क्योंकि 1991 से पहले संरक्षणवाद की नीति भारत ने अपने देश में लागू कर रखी थी। संरक्षणवाद की नीति वह नीति होती है जिसमें अपने देश के उद्योगों को विदेशी उद्योगों से प्रतिस्पर्धा से बचाने के लिए संरक्षणवाद की नीति के तहत उनका रक्षा किया जाता है। इससे क्या होता है कि देश में जितने भी उद्योग हैं उन्हें विदेशी कंपनियों के प्रभाव से बचाया जा सकता है और वो तभी पनप पाते हैं। लेकिन इससे एक नुकसान ये होता है कि उपभोक्ताओं को फिर अच्छी वस्तु और सस्ती वस्तु प्राप्त नहीं होती। संरक्षण संरक्षणवाद की नीति के कारण बहुत ज़्यादा उद्योगों को संरक्षण प्राप्त होता है और वो ठीक प्रकार से कार्य नहीं करते, अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में पिछड़ जाते हैं और उनकी जो वस्तुओं की गुणवत्ता वो भी खराब या कम क्वालिटी की होती है। तो भारत ने विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की शर्तें मानी और नई आर्थिक नीति की घोषणा उन्नीस सौ इक्यानवे में करी। इस नई आर्थिक नीति में व्यापक सुधार किए गए और इस नीति का उद्देश्य अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण प्रतिस्पर्धा, जो मैंने आपको पहले कहा था, उसका वातावरण तैयार करना था। जितने भी उद्योग थे, फर्म थे, उनको आने वाली बाधाएँ, जो जितनी भी आ, जो बाधाएँ आती हैं उद्योगों को लगाने में, स्थापित करने में, उन्हें हटाना था। इसके साथ सरकार ने दो उपसमूह में इस नीति को विभाजित किया। एक थी तुम्हारी स्थायित्वकारी उपाय, ये अल्पकालीन होते थे और जिनका उद्देश्य केवल भुगतान संतुलन की कमियों को दूर करना होता था। भुगतान संतुलन किसे कहा जाता है? आयात निर्यात का लेखा जोखा। जितनी वस्तुएँ हम यहाँ से आयात करते हैं, वस्तुएँ तथा सेवाएँ सब इसमें शामिल होती हैं। ऐसी निर्यात में जितनी वस्तु सेवा शामिल होती है उन सबका अंतर को भुगतान संतुलन कहते हैं। तो ये भुगतान संतुलन हम स्थायित्वकारी उपाय के अंतर्गत आ जाता है। मुद्रास्फीति को नियंत्रण करना। मुद्रास्फीति क्या होती है? जब वस्तुओं की कीमत सामान्य से अधिक हो जाती है उसे मुद्रास्फीति कहते हैं। तो सरल अर्थों में विदेशी मुद्रा भंडार को बनाना था, कीमतों पर अंकुश रखने की आवश्यकता थी। तो यह था पहला चरण। दूसरा था संरचनात्मक सुधार। ये दीर्घकालीन उपाय थे जो लंबे चलने थे और जो इससे पहले मैंने बताया कि स्थायित्वकारी उपाय ये अल्पकालीन थे, इन्हें मतलब तुरंत लागू करना था। भुगतान संतुलन, मुद्रास्फीति को कम करना था, भुगतान संतुलन को ठीक करना था। तो दीर्घकालीन उपाय का उद्देश्य होता है कि अर्थव्यवस्था की कुशलता को सुधारना तथा अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों की अनुमान्यताओं को दूर कर भारत की अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा क्षमता का संवेदन करना। इस नीति के तीन उपवर्ग होते हैं। एक होता है उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। तो ये जो तीन नीतियां थी, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण, इन तीनों को भारत सरकार को विश्व बैंक ने जो लोन देते समय उनसे शर्त रखी थी, इन तीनों को भारत सरकार को पूरा करना था। तो आपने देखा कि उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण, इन तीन नीतियों को सरकार को बाध्य होना पड़ा इन तीनों नीति को अपने देश में लागू करने के लिए। तो सबसे पहले हम उदारीकरण के बारे में पढ़ते हैं कि आखिर उदारीकरण है क्या। हमने पहले भी चर्चा करी थी इस नियम के बारे में कि कुछ नियम हमारे आर्थिक विकास के लिए बाधा बन गए थे, जैसे संरक्षणवाद की नीति, और इस प्रकार की नीति को दूर करने के लिए उदारीकरण एक महत्वपूर्ण नीति थी, जिसको उदारीकरण का मतलब होता है प्रतिबंध रहित अर्थव्यवस्था, जिसको मुक्त अर्थव्यवस्था भी बोलते हैं, ओपन इकोनॉमी बोला जाता है, जिसमें आयात निर्यात की पूरी छूट होती है या कोई भी उद्योग किसी भी देश में लगाने की छूट मिलती है। तो इसमें औद्योगिक लाइसेंस, आयात निर्यात की नीति, तकनीकी उन्नयन, राजकोषीय और विदेशी निवेश नीति, ये जो 1980 के समय जो चल रही थी उसे 1991 में चेंज करना पड़ा सरकार को और सुधार लाना पड़ा, इसलिए सुधारवादी नीति भी इसको हम कह सकते हैं। तो इसमें कई प्रकार के सरकार ने सुधार किए, जैसे औद्योगिक क्षेत्रों में, वित्तीय क्षेत्रों में, करों में, विदेशी विनिमय बाजार, व्यापार तथा निवेशक क्षेत्र, इन सब में सरकार ने काफी ध्यान दिया। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं औद्योगिक क्षेत्र का विनियमीकरण। तो भारत में सबसे पहले जब 1991 से पहले भारत में उद्योग अगर किसी को स्थापित करना होता तो उसे लाइसेंस लेना होता था और ये प्रक्रिया बहुत लंबी थी, इसमें एक से दो साल लग जाते थे। इसमें उद्यमी को फर्म स्थापित करने या फैक्ट्री बंद करने, स्थापित करने, बंद करने या उत्पादन करने, सभी चीज के लिए सरकार से अनुमति लेने की आवश्यकता होती थी। दूसरा, अनेक उद्योगों में तो निजी उद्यमों का प्रवेश निषेध था, मतलब कई ऐसे उद्योग थे जिसमें निजी व्यक्ति प्रवेश नहीं कर सकते थे। और कुछ वस्तुओं का उत्पादन केवल लघु उद्योगों तक ही सीमित था, मतलब उत्पादन केवल लघु उद्योगों के लिए सरकार ने संरक्षित कर रखे थे। सभी निजी उद्यमियों को कुछ औद्योगिक उत्पादों की कीमत के निर्धारण और वितरण के बारे में भी अनेक नियंत्रणों का सामना करना पड़ता था। मतलब अपनी तरफ से कोई भी उद्योगपति अपनी वस्तु की कीमत भी निर्धारित नहीं कर सकता था। ये बहुत सारी समस्याएं थी। 1991 के बाद आरंभ हुई सुधार नीतियों ने अनेक प्रकार के प्रतिबंधों को समाप्त किया और जैसे अल्कोहल, सिगरेट, जोखिम भरे रसायन, औद्योगिक विस्फोटकों, इलेक्ट्रॉनिक, विमानन तथा औषधीय, इन छह उत्पाद श्रेणियों को छोड़कर सभी उद्योगों के लिए लाइसेंस व्यवस्था को समाप्त कर दिया। यह सबसे बड़ा महत्वपूर्ण फैसला था सरकार का। उन्होंने छह उद्योगों को अपने पास सुरक्षित रखा और बाकी सभी लाइसेंस फ्री कर दिए। अब सार्वजनिक क्षेत्र के लिए सुरक्षित उद्योगों में भी केवल प्रतिरक्षा उपकरण के कुछ अंश और परमाणु परमाणु उत्पादन और प्रतिरक्षा और रेलवे परिवहन ही बचे थे। बाकी सब उन्होंने क्या करा, अनारक्षित कर दिया, मतलब प्राइवेट उद्योगों के लिए वो विषय छोड़ दिए गए। अनेक उद्योगों को बाजार को कीमत निर्धारण की अनुमति भी मिल गई जो पहले नहीं थी। अब कोई भी उद्योग अपनी वस्तुओं की कीमत का निर्धारण भी कर सकता था। इसके बाद सरकार ने वित्तीय क्षेत्र सुधार किए।
वित्तीय क्षेत्र में सरकार ने क्या क्या किया वो देखते हैं। वित्त के क्षेत्र में व्यावसायिक और निवेश बैंक, स्टॉक एक्सचेंज तथा विदेशी मुद्रा बाजार जैसी वित्तीय संस्थाएँ भी सम्मिलित हैं। भारत में वित्तीय क्षेत्र का नियमन रिजर्व बैंक करता है। मतलब भारत में जो भी आर्थिक जो गतिविधियाँ होती हैं या आर्थिक वित्तीय मामले होते हैं, सिर्फ रिजर्व बैंक का अधिकार है उसको, जैसे मुद्रा का निगमन करना, बैंकों पर नियंत्रण रखना आदि। तो भारतीय रिजर्व बैंक विभिन्न नियम और कसौटियों के माध्यम से ही बैंक तथा अन्य वित्तीय संस्थाओं के कार्यों का नियमन करता है, अर्थात उन पर नियंत्रण करता है कि हमारे देश में कौन से बैंक कार्य करेंगे और कौन से नहीं, और कौन उनकी बात की नीतियों को मानना पड़ेगा जो रिजर्व बैंक निर्धारित करता है। रिजर्व बैंक ही तय करता है कि कोई बैंक अपने पास कितनी मुद्रा जमा करके रख सकता है, कितना ब्याज दे सकता है। ये सारे कार्य उनको रिजर्व बैंक से ही अनुमति लेके करने होते हैं। विभिन्न क्षेत्रों को उधार देने की प्रकृति भी रिजर्व बैंक द्वारा ही तय की जाती है। वित्तीय क्षेत्रीय सुधार नीति का प्रमुख उद्देश्य ये था कि रिजर्व बैंक को इस क्षेत्र में नियंत्रण की भूमिका से हटाकर उसे क्षेत्र के एक सहायक की भूमि तक सीमित कर देना था। तो इसका अर्थ यह हुआ कि वित्तीय क्षेत्र रिजर्व बैंक की सलाह के बिना कोई भी मामलों में अपना निर्णय लेने में स्वतंत्र हो जाए। जो पहले आरबीआई बहुत ज़्यादा नियंत्रण रखता था हमारे देश में, उसकी भूमिका भी नियंत्रण से हटा के एक क्षेत्र या सहायक के रूप में कर दी गई। इसका अर्थ यह हुआ कि अब रिजर्व बैंक से सलाह लिए किए बना बिना ही कई मामलों में कुछ प्राइवेट बैंक अपना कार्य कर सकते हैं। सुधार नीति ने वित्तीय क्षेत्रों में भारतीय और विदेशी निजी बैंकों को अवसर प्रदान किया कि वो भारत में आकर पूंजी निवेश करें। बैंकों की पूंजी में विदेशी भागीदारी की सीमा चौहत्तर प्रतिशत कर दी गई। मतलब कोई भी विदेशों से अगर बैंक हमारे देश में आता है और व्यापार करता है तो उसे कम से कम चौहत्तर प्रतिशत की भागीदारी सुनिश्चित करनी होगी। कुछ निश्चित शर्तों को पूरा करने वाले बैंक अब रिजर्व बैंक की अनुमति के बिना ही नई शाखाएँ भी खोल सकते थे। अगर जिन बैंकों ने दिशा निर्देशों का पालन किया तो उन्हें आरबीआई की अनुमति के बिना भी हमारे देश में कई शाखाएँ खोल सकते थे और पुरानी शाखाओं को भी युक्त संगत बना सकते थे। यदि भी बैंकों को अब देश विदेश से और अधिक संसाधन जुटाने की भी अनुमति मिल गई है और देश में जितने भी तुम्हारे नियंत्रण की शक्ति है। अब भी जो देश में खाता धारक, जो तुम्हारे चाहे प्राइवेट बैंक हो चाहे सरकारी बैंक हो, जिनका खाता इन बैंकों में है, उन लोगों की जो हितों की रक्षा अब भी आरबीआई करता है। कोई भी विदेशी बैंक या निजी बैंक किसी का भी धन लेके भाग नहीं सकता, क्योंकि उस पर कुछ आंशिक नियंत्रण अब भी आरबीआई का है। इसके बाद आता विदेशी निवेशक संस्थाएँ एफआईआई तथा व्यापारिक बैंक, म्यूचुअल फंड, पेंशन कोष आदि को भी अब भारतीय बाजारों में निवेश की अनुमति मिल गई है। इतनी सारी चीज़ों को भारत में निवेश की अनुमति मिल गई है, म्यूचुअल फंड और पेंशन को भी। आपने देखा होगा कई म्यूचुअल फंडों ने भारतीय कंपनियों के साथ कोलैबोरेशन कर लिया है, जैसे बजाज के साथ तुम्हारे कोटक महिंद्रा हो गया और रिलायंस हो गया, रिलायंस के साथ भी कोई विदेशी कंपनी जुड़ गई है, बजाज आलियांस हो गया, इस पर कई सारी कंपनियां विदेशी भी भारत आ गई हैं। कर व्यवस्था में सुधार, इसके साथ साथ सरकार ने कर व्यवस्था में भी सुधार किया। इन सुधारों का संबंध सरकार की करधान और सार्वजनिक व्यय नीतियों से था, जिन्हें सामूहिक रूप से हम राजकोषीय नीति बोलते हैं। राजकोषीय नीति होता पब्लिक फाइनेंस, जिसके अंतर्गत सरकार के आय व्यय का हिसाब रखा जाता है, करों से प्राप्त धन को कैसे खर्च करना है, बजट कैसे बनाना है, ये सब राजकोषीय नीति का हिस्सा होता है। करों के दो प्रकार होते हैं, एक होता प्रत्यक्ष कर और दूसरा अप्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर व्यक्तियों की आय और व्यवसाय उद्यमों के लाभ पर लगाए जाते हैं। 1919 के बाद से व्यक्तिगत आय पे लगाए गए करों की दरों में निरंतर कमी आई है। इसका कारण मुख्य ये माना गया है कि अधिक कर लगने से क्या होता है, लोग कर चोरी करते हैं। कर वचन का मतलब कर चोरी करते हैं, तो क्यों ना इससे अच्छा कि कर थोड़ा कम कर दिया जाए। अब यह व्यापक रूप से स्वीकार किया जाता है कि करों की दरें अधिक ऊंची ना हो तो बचतों को बढ़ावा मिलता है। तो बचतें, बचतों का मतलब सेविंग्स, अगर अधिक मात्रा में लोग टैक्स देंगे तो बचत कहाँ से होगी, तो टैक्स कम करने से लोगों को बचत अधिक प्राप्त होती है और लोग, बैंक उन बचतों के माध्यम से देश में पूंजी निवेश करते हैं, मतलब उद्योगों को धन देते हैं ब्याज में। अच्छा, लोगों को स्वच्छता से अपनी आय का विवरण देते हैं। निगम कर की दरें जो पहले बहुत अधिक थी धीरे धीरे कम कर दी गई। इस प्रकार अप्रत्यक्ष कर, अप्रत्यक्ष कर वो कर होते हैं जो दूसरों, अप्रत्यक्ष वो कर होते हैं जो वस्तु और सेवाओं पे लगाए जाते हैं, जिनको हम डायरेक्ट भुगतान नहीं करते बल्कि अप्रत्यक्ष रूप से करते हैं। तो ऐसे कर वस्तु और सेवाओं पे लगाए गए ताकि इसका बोझ जनता पर ज़्यादा ना पड़े। राष्ट्रीय स्तर बाजार की रचना की जा सके। वर्ष 2016 में अप्रत्यक्ष कर प्रणाली को एकीकृत एवं सरल बनाने का प्रयास सरकार ने किया। तो इसके लिए सबसे पहले सेवा कर अधिनियम 2016 जीएसटी 2016 को कानून पारित किया गया। ये कानून फिर 2017 में लागू हुआ और इसके द्वारा सरकार को अतिरिक्त आय प्राप्त होने का प्राप्त होने का आशा थी। कर वंचन कम होने की, एक राष्ट्र और एक टैक्स, एक बाजार का निर्माण होने की आशा थी। तो सरकार ने इसी को देखते हुए जीएसटी को लागू किया था। करदाताओं के द्वारा नियम पालन को प्रोत्साहित करने के लिए अनेक प्रक्रियाओं को सरल बनाया ताकि ग्राहक करों से बचे नहीं बल्कि कर देने का प्रयास करें, क्योंकि करों से प्राप्त आय से ही देश का आर्थिक विकास संभव है। विदेशी विनिमय में सुधार, विदेशी क्षेत्र में पहले सुधार विदेशी विनिमय बाजार में किया गया। 1991 में भुगतान संतुलन की समस्या को दूर करने के लिए सरकार ने अवमूल्यन किया। अवमूल्यन का मतलब होता अपनी देश की मुद्रा को अन्य देश की मुद्रा की तुलना में उसका मूल्य कम कर देना। इससे क्या फायदा होता है? अवमूल्यन से फायदा होता है कि हमारे निर्यात बढ़ जाते हैं और आयात घट जाते हैं। इससे विदेशी मुद्रा प्राप्त करने में सहायता मिलती है। इससे देश में विदेशी मुद्रा के आगमन में वृद्धि हुई अवमूल्यन से, और इसके अंतर्गत विदेशी विनिमय बाजार में रुपए के मूल्य के निर्धारण को भी सरकारी नियंत्रण से मुक्त करने की पहल की गई। बात अब भारत का जो बाजार, बाजार का भारत का जो मूल्य है वो स्वयं विदेशी बाजार की विनिमय दरों के आधार पर अपने आप निर्धारित होता रहता है। व्यापार और निवेश नीति सुधार, अर्थव्यवस्था में औद्योगिक उत्पादन और विदेशी तथा प्रौद्योगिकी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा की क्षमताओं को प्रोत्साहित करने के लिए व्यापार और निवेश व्यवस्थाओं का उदारीकरण किया गया। और एक कार्यक्रम का उद्देश्य था कि उद्योगों की कार्यकुशलता को सुधारना और आधुनिक प्रौद्योगिकी का प्रयोग करना और उसको प्रोत्साहित देना। तो भारत में आयात के परिणामों को सीमित रखने के लिए भी कुछ नीतियां के लिए सरकार ने विचार किया। इसके लिए आयात पर कड़े नियंत्रण तथा उच्च प्रशुल्कों उच्च प्रशुल्कों का पहले प्रयोग होता था। ये नीति कुशलता और स्पर्धा को कम कर देती थी। मतलब प्रारंभ में 1991 से पहले हमारे देश में क्या होता था कि जितने भी व्यापार होता था, आयात के लिए सरकार कड़े नियंत्रण लगाती थी ताकि हमारे देश में वस्तुएं ना आए, और उन पर कई प्रकार के उच्च टैक्स भी लगाती थी। लेकिन इसका परिणाम ये हुआ कि हमारी जो कार्यकुशलता थी वो धीरे धीरे कम होने लगी। हम सरकार पे ज़्यादा डिपेंड होने लग गए और अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों से प्रतियोगिता नहीं कर पा रहे थे। इससे देश में विनिर्माण उद्योगों की संवृद्धि दर कम हुई। व्यापार नीति के सुधार के कुछ लक्षण थे। इन्हीं को सुधारने के लिए सरकार ने कुछ नीतियाँ बनाई। आयात और निर्यात पर परिणात्मक प्रतिबंधों को समाप्त किया, जो पहले सरकार ने कंट्रोल कर रखा था आयात निर्यात पर कोटा सिस्टम, उसको धीरे धीरे समाप्त किया। प्रशुल्क दरों में कटौती की, जो पहले बहुत हाई टैक्स लगाया जाता था विदेशी वस्तुओं पर, उसे धीरे धीरे कम किया गया। उसके बाद आयातों के लिए लाइसेंस प्रक्रिया समाप्त कर ली गई। जो पहले क्या होता था, विदेशों से अगर हम कोई वस्तु मंगाते थे तो उसके लिए हमें पहले लाइसेंस लेना पड़ता था, सरकार से अनुमति लेनी पड़ती थी, जो धीरे धीरे हमने कम कर दी। हानिकारक और पर्यावरण संवेदी उद्योगों के उत्पादों को छोड़ अन्य सभी वस्तुओं पर से आयात लाइसेंस व्यवस्था समाप्त कर दी। केवल ऐसे उद्योग जो पर्यावरण को हानि पहुंचाते हैं उन्हें छोड़कर बाकी सभी को हमने समाप्त कर दिया लाइसेंस व्यवस्था के अंतर्गत। अप्रैल 2001 से कृषि पदार्थों और औद्योगिक उपभोक्ता पदार्थों के आयात में आयात भी मात्रात्मक प्रतिबंधों से मुक्त कर दिए गए। मतलब 2001 में कृषि से संबंधित जो उत्पाद थे उन्हें भी प्रतिबंध से मुक्त कर दिया गया। भारतीय वस्तुओं का अंतर्राष्ट्रीय बाजार में स्पर्धा शक्ति बढ़ाने के लिए उन्हें निर्यात शुल्क से भी मुक्त कर दिया गया। मतलब अब भारत के किसान सीधा निर्यात कर सकते थे अपनी वस्तु का, जबकि पहले उन्हें इसकी प्रतिबंध था। एक इसमें टेक्निकल वर्ड आता है नवरत्न और सार्वजनिक उद्यम नीति। तो 1991 से पहले भारत में जब दूसरी पंचवर्षीय योजना हुई तो उस पंचवर्षीय योजना में भारत में लोगों को रोजगार देने, देश का इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने के लिए कई सारे सार्वजनिक उद्योग स्थापित किए गए, जिनको नवरत्न सरकार ने उनके बीच में प्रतिस्पर्धा बढ़ाने के लिए नवरत्न जैसे एक प्रकार की प्रतियोगिता रखी ताकि उनको उस कैटेगरी से बांटा जाए स्पेसिफिक विशिष्टीकरण के द्वारा। तो इसमें क्या होता है, एक स्पर्धा क्षमता के सुधार के लिए सरकार ने सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों का चयन कर उन्हें महारत्न, नवरत्न और लघुरत्न की उपाधि से सम्मानित किया। ये इसलिए किया गया ताकि जो जितने भी सरकारी उद्योग हैं जो घाटे में चल रहे हैं वो अपना प्रबंध संभालें, अपना वित्तीय प्रबंध ठीक करें और लाभ कमा के सरकार को दें। इसलिए उन्हें महारत्न, नवरत्न, लघु रत्न घोषित किया गया। तो कंपनी के कार्यकुशलता, संचालन और लाभ में वृद्धि के लिए प्रबंध और संचालन कार्यों में अधिक स्वायत्तता दी गई। लाभ कमा रहे उपक्रम, उपक्रमों को भी अधिक परिचालन, वित्तीय और वित्तीय प्रबंध स्वायत्तता प्रदान करी। स्वायत्तता प्रदान करने का मतलब है अब सरकार उन पर किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं लगाएगी, वो अपने निर्णय स्वयं ले सकते हैं कि हमें उद्योग विस्तार करना है और कितने लोगों को रोजगार देना है, ये सारे निर्णय वो स्वयं ले सकते थे। इसमें सरकार ने महारत्न में Indian Oil Corporation Limited, Steel Authority of Limited और नवरत्न में Hindustan Aeronautics Limited, Mahanagar Telephone Limited और लघु रत्न में Bharat Sanchar Nigam Limited, Airport Authority of India Limited, railway, catering और टूरिज्म, इनको शामिल किया। तो ये थे सारे के सारे हमारे देश में महारत्न, नवरत्न और लघु रत्न। तो इन उपक्रमों की जो ये उद्योग थे, ये अधिकांश हैवी इंडस्ट्री थी और इनको 1950 और 1960 के दशक में स्थापित किया गया था और इनका उद्देश्य था कि देश को आत्मनिर्भरता की ओर ले जाना, देश में आधारभूत सुविधाओं का विकास करना, लोगों को रोजगार देने, सृजन करना और जनमानस के लिए उच्च गुणवत्ता युक्त उत्पादन का निर्माण करना, ये सारा सोच कर ही इनको बनाया गया था। और इन कंपनियों के आने के बाद से भारत में काफ़ी विकास हुआ और लोगों को रोजगार भी प्राप्त हुआ। लेकिन बाद में इसमें कई सारे उद्योग घाटे में चलने लगे, जिसने सरकार ने विनिवेश द्वारा आंशिक रूप से इनका निजीकरण कर दिया। निजीकरण क्यों करा? क्योंकि ये उद्योग घाटे में चल रहे थे और सरकार को बहुत ज़्यादा धन इनमें खर्च करना पड़ रहा था, जबकि इनका उद्देश्य था कि अधिक रोजगार दिया जाए और ना लाभ और ना हानि के सिद्धांत पे था। लेकिन ये अधिकतर उद्योग हानि पे चल रहे थे। तो सरकार ने इन उद्योगों के जो पूंजी थी उसको निजीकरण किया और उससे बहुत अधिक मात्रा में धन प्राप्त किया और उस धन का प्रयोग बाजार में संसाधन जुटाने के लिए किया गया।
निजीकरण। निजीकरण को हम हिंदी में, इंग्लिश में प्राइवेटाइजेशन बोलते हैं। इसका तत्पर होता है, तात्पर्य होता है कि किसी सार्वजनिक उपक्रम के स्वामित्व या प्रबंध का सरकार द्वारा त्याग करना। मतलब किसी भी जो सरकारी उपक्रम है, मतलब कोई भी फर्म है या फैक्ट्री है, उसको सरकार त्याग देती है। तो ये दो प्रकार में सरकार इसको परिवर्तित करती है। एक होता है सरकार सरकार का सार्वजनिक कंपनी के स्वामित्व और प्रबंध से बाहर हो जाना। मतलब सरकार अब तक जो फैक्ट्री चला रही थी उसको छोड़ देती है, उसकी जगह पे उसको किसी दूसरे व्यक्तियों को सौंप देती है उसका प्रबंध, या सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी को सीधा विदेशी कंपनी या किसी और कंपनी को बेच दिया जाता है जो उसके शेयर खरीदता है। तो ये दो प्रकार मैंने बताया कि सरकार दो प्रयाग, दो तरीकों से सरकारी कंपनी की को बेच देती है, एक तो डायरेक्ट और एक इनडायरेक्ट वे में। किसी सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों को उसकी इक्विटी की बिक्री के माध्यम से निजीकरण कहा जाता है, उसी को हम विनिवेश कहते हैं। विनिवेश का मतलब होता है इन्वेस्टमेंट, और इसमें जो उसके शेयर होते हैं उसको सरकार बेच देती है। इस प्रकार की बिक्री का मुख्य उद्देश्य होता है वित्तीय अनुशासन बढ़ाना और आधुनिकीकरण में सहायता देना। सरकार को जो धन प्राप्त होता है इससे, उससे सरकार देश के आर्थिक विकास के लिए उसको खर्च करती है। और इस प्रकार का कार्य करने से सरकार ये चाहती है कि जो निजीकरण हो उससे देश में विदेशी निवेश का प्रभाव लगातार बढ़ता रहे, मतलब पूंजी निवेश को इससे लाभ मिलता रहे। और इसके माध्यम से सरकार सार्वजनिक उपक्रमों को प्रबंधीय निर्णयों में स्वायत्तता प्रदान करती है, उनकी कार्यकुशलता भी सुधारने का प्रयास करती है। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए सरकार ने सार्वजनिक उपक्रमों को जो कि उन्हें लाभ देते हैं उनको कई तीन कैटेगरी में रखा था, महारत्न, नवरत्न और लघुरत्न। ये तीन दर्जे दिए गए हैं। जो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कमा के देती है सरकार को उसे महारत्न, और फिर दूसरे नंबर वाले को नवरत्न और लास्ट वाले को लघुरत्न। वैश्वीकरण के कारण आज आ, कुछ लाभ हमारे देश की कंपनियों को भी मिल रहा है। जैसे भारत की आ, कई प्रकार की कंपनियां हैं जिन्हें विदेशों में भी पैर फैलाने में सहायता मिली है, जैसे ओएनजीसी हो गई देश की, और प्राकृतिक गैस ये कई देशों में खोज कार्य में लगी हुई और 16 देशों में इसने अपनी उत्पादन परियोजनाएँ स्थापित की हैं। इसी प्रकार टाटा स्टील हो गई आपकी। टाटा स्टील टाटा कंपनी की जो 26 देशों में आ, काम कर रही है और 50 देशों में अपने उत्पादों को बेचती है और विश्व के 10 टॉप स्टील कंपनियों में इसका नाम शामिल है। और इसी प्रकार एचसीएल कंपनी भी है जो भारत की शीर्ष पाँच आईटी कंपनियों में से एक है। इसके 31 देशों में कार्यालय है और बड़े पैमाने पे इन्होंने लोगों को रोजगार भी दिया है। इस प्रकार डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज भी है जो भारतीय दवा बनाने की एक बहुत बड़ी कंपनी है। तो आपने देखा कि वैश्वीकरण के कारण भारतीय कंपनियों को भी विदेशों में कार्य करने का अवसर मिला है और वो बड़े पैमाने पर वहाँ लाभ कमा रही हैं और लोगों को रोजगार दे रही हैं। वैश्वीकरण, जिसको हम इंग्लिश में ग्लोबलाइजेशन बोलते हैं, वैश्वीकरण से किसी अर्थव्यवस्था का विश्व की अर्थव्यवस्था के एकीकरण के रूप में जाना जाता है। मतलब पूरा वर्ल्ड आज ग्लोबलाइजेशन के कारण, व्यापार के कारण एक हो गया है। ये थोड़ी जटिल अवधारणा है और इसके परिणाम ये है कि विश्व भर में जितने भी राष्ट्र हैं वो अपनी आर्थिक, सामाजिक, भौगोलिक जो उनकी सीमाएँ हैं उनसे आगे बढ़ के व्यापार कर रहे हैं। वैश्वीकरण का जो रचना का जो घटनाक्रम है वो ये बताता है विश्व को एक बनाना, सीमा मुक्त विश्व की रचना करना, अर्थात ऐसा व्यापार करना कि जिसमें देश की सीमाओं की बाधा ना हो, ताकि कोई भी देश दूसरे देश के साथ बेरोटोक व्यापार कर सके। इसके बाद है भारी प्रपणन। व्यावसायिक की प्रक्रिया का एक स्पष्ट परिणाम है कि इसमें कंपनियाँ किसी बाहरी स्रोत संस्थाओं से सेवाएँ प्राप्त करती हैं। अधिकांश अन्य देशों से जिन्होंने पहले देश के भीतर ही प्रदान किया जाता था, कानूनी सलाह, कंप्यूटर सेवा, <clears throat> विज्ञापन, सुरक्षा आदि। संचार के माध्यम में क्रांति आई है, विशेषकर सूचना प्रौद्योगिकी के कारण, और आर्थिक गतिविधियों के रूप में भी देश में विकास हुआ है। इसके साथ साथ अभिलेखन कार्य, बैंकिंग, संगीत, फिल्म रिकॉर्डिंग, पुस्तक, चिकित्सा, इन सब कार्यों में भी आज हम विदेशी कंपनियों का सहयोग ले रहे हैं। अनेक विकासशील देशों की कंपनियाँ भारत की छोटी संस्थाओं से ये सेवाएँ प्राप्त कर रही हैं। मतलब अन्य विकसित देश जैसे अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, यूरोप के देश, ये क्या कर रहे हैं, ग्लोबलाइजेशन के कारण, वैश्वीकरण के कारण आज जो कंपनियाँ हैं वो एक जगह कार्य करना करके पूरे विश्व में उनके कार्यालय होते हैं। जहाँ उन्हें सस्ते लेबर प्राप्त होती है वहाँ वो वहाँ उन लोगों से वो कार्य करा लेते हैं।
आधुनिक संचार के साधन जैसे इंटरनेट आदि सेवाओं की रचना आदि के माध्यम से लोग एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप में कार्य कर रहे हैं। अधिकांश बहुराष्ट्रीय कंपनी अनेक छोटी बड़ी कंपनियाँ भारत से सेवाएँ प्राप्त करने लगी हैं। जैसे आपने देखा होगा एप्पल की कंपनी है, उनके कुछ पार्ट्स भारत में बनते हैं तो कुछ पार्ट्स उनके चीन में बनते हैं, फिर उनको एक जगह लाके जोड़ दिया जाता है। तो इसी प्रकार बहुत सारी आईटी कंपनी है जो सॉफ्टवेयर भारत में बनाती हैं, ठीक, अमेरिका की बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो सॉफ्टवेयर भारत से बनवाती हैं। तो क्यों बनवाती है? क्योंकि यहाँ लेबर सस्ती है और उनके देश में लेबर महँगी है। तो इसको भारी प्रापण बोला जाता है। इसके बाद आता है विश्व व्यापार संगठन, और इसको विश्व व्यापार संगठन जिसको wto बोलते हैं, इसका गठन उन्नीस में किया गया और एक संधि की गई थी, व्यापार और सीमा शुल्क महासंधि, जिसको गैट बोलते हैं, जी ए डबल टी किया गया था। महासंधि की रचना विश्व व्यापार प्रासक के रूप में तेईस देशों ने 1948 में इसकी स्थापना करी, लेकिन इसका जो काम आगे बढ़ा वो उन्नीस के बाद ज़्यादा तेजी से बढ़ा, जब इसमें कई देशों ने इस पर हस्ताक्षर किए। विश्व व्यापार संगठन का उद्देश्य होता है ऐसे नियम बनाना, ऐसे कार्य करना जिसमें व्यापार के मार्ग में आने वाली बाधाएँ को दूर किया जा सके, ताकि कोई भी देश एक दूसरे पर टैक्स ना लगा सके ज़्यादा। सकेलू ग्रह थ्री पॉइंट वन में देखिए, सकेल घरेलू उत्पाद में जो बढ़ोतरी हुई भारत में, देखो कृषि क्षेत्र में उन्नीस सौ अस्सी इक्यानवे में 3.6 थी और ये बढ़ के 3.3 और बाद में ये 4.2 हुई, बाद में ये ऋणात्मक हो गई, कमी आ गई है कृषि क्षेत्र में। तो उद्योगों में उत्पादन 7.1 हुआ, फिर उसके बाद 2002-2007 में 9.4 और फिर 2007 और 12 के बीच में 7.4, लेकिन अब इसमें भी गिरावट आ रही, अब ये 2014 और 15 में 7.0 रहा। सेवाएँ सेवाएँ आरंभ में 6.7 थी और 2007 और 12 में देखो 10 तक पहुँच गई थी सेवाएँ, अब इसमें थोड़ी गिरावट आई और फिर अब बढ़ना शुरू हो गई 9.8। तो भारत की जो विकास दर थी जीडीपी की वो 5.6 थी अठारह उन्नीस सौ अस्सी इक्यानवे में, और बयानवे और उसके बाद इक्यानवे में 6.4 हुई और फिर अब बढ़कर 7.4 होगी। तो कहने का मतलब है कि नई आर्थिक नीति के कारण जीडीपी में वृद्धि हो रही है, उद्योगों में भी हुई और सेवाएँ में भी हुई, लेकिन जो आपका ये कृषि कार्य है इसमें ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं हुई, इसमें ऋणात्मक है, इसमें उत्पादन की जो विकास दर प्राप्त होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई। इसके बाद सेवाओं के सृजन, व्यापार को प्रोत्साहन देना ताकि विश्व के संसाधनों का अधिकतम प्रयोग और पर्यावरण का संरक्षण हो। यह विश्व व्यापार संगठन की अवधारणा है कि अधिक से अधिक मात्रा में लोगों को रोजगार मिले, उपभोक्ताओं को अच्छी वस्तुएँ प्राप्त हों और जो संसार में संसाधन है उनका संरक्षण हो ताकि वो बर्बाद ना हो। और इसके साथ व्यापार व्यापार संगठन की संधियों में द्विपक्षीय व्यापार, बहुपक्षीय व्यापार दोनों को बढ़ाने में भी सहयोग बढ़ा है। इसके साथ ऐसे सदस्य देशों को जो प्रशुल्क और अप्रशुल्क अवरोध लगाते हैं उनको हटाकर बाजार खोलने के लिए बाध्य किया गया। मतलब विदेशी वस्तुओं पर लगने वाला टैक्स को हटाने का प्रयास किया गया है wto की सहयोग से। इसके बाद विश्व व्यापार संगठन का एक महत्वपूर्ण सदस्य के रूप में भारत एक विकासशील विश्व के हितों को संरक्षण करते हुए न्यायपूर्ण विश्व स्तरीय व्यापार व्यवस्था के नियम तथा सुरक्षात्मक व्यवस्थाओं की रचना में सक्रिय भागीदार रहा है। अर्थात भारत ने भी wto में हस्ताक्षर किए और wto के अनुपालन में ही अपना व्यापार कर रहा है। तो भारत ने व्यापार में उदारीकरण को बढ़ाते हुए कई प्रकार के वस्तुओं से आयात शुल्क हटा दिए हैं और या बहुत कम कर दिए हैं। इससे क्या हुआ कि विदेशी वस्तुएँ भारत में आने लगी हैं और सस्ती दामों पे मिलने लगी हैं। लेकिन कुछ विद्वानों की आशंका है कि विश्व व्यापार संगठन में भारत की सदस्यता का कोई औचित्य नहीं है, क्योंकि विश्व व्यापार का अधिकांश जो देश हैं वो विकसित देशों के बीच होता है और उन लोगों का यह भी मानना है कि विकसित देश अपने हितों की रक्षा के लिए दूसरे देशों की वस्तुओं पर प्रतिबंध लगा दिया करते हैं बीच-बीच में। तो विकासशील देशों अपने देशों में जहाँ कृषि को सहयोग देते हैं, वहीं भारत लोगों पर दबाव डालते हैं कि वो कृषि कार्यों में से सब्सिडी हटाएँ और अपने बाजार विका विकसित देशों के लिए खोलें। तो इससे भारत एक अपने को छला हुआ महसूस भी करता है समय समय पे, क्योंकि विदेशों से सस्ता माल भारत में आने के कारण भारत का जो निर्मित माल है वो बिक नहीं पाता है, क्योंकि उसकी कीमत विदेशी माल से अधिक होती है। इससे हमारे देश की धन, श्रम शक्ति आदि की बर्बादी होती है और इसके साथ साथ भारत का जो निर्यात है वो बढ़ नहीं पा रहा है, बल्कि आयात लगातार कई वर्षों से लगातार बढ़ता जा रहा है। तो इसको बोलते हैं वैश्वीकरण, जिसके अंतर्गत भारत सरकार ने अपने यहाँ वित्तीय अनुशासन तथा जो हमारे देश के मार्केट है उनको सुधारकालीन भारतीय अर्थव्यवस्था एक समीक्षा। जैसे आप जानते हैं कि 1991 के बाद भारत ने अपनी अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए ग्लोबलाइजेशन और प्राइवेटाइजेशन अपनी अर्थव्यवस्था में किया, वैश्वीकरण और निजीकरण, जिसका लाभ भारत को मिला कि नहीं मिला हम उसकी समीक्षा करेंगे। तो इसकी समीक्षा के लिए जो अर्थव्यवस्था की संवृद्धि अर्थात वृद्धि दर है उसे नापा जाता है घरेलू सकल उत्पाद के द्वारा, और इसको हम 3.1 सारणी में भी देखेंगे। उससे पहले हम देखेंगे 1991 के बाद से भारत में दो दशकों तक मतलब 20 वर्षों तक सकल घरेलू उत्पाद में लगातार वृद्धि होती रही। सकल घरेलू उत्पाद 1980 से 91 में 5.6 था, सुधारों से पहले, आर्थिक सुधारों से पहले, और उसके बाद 2007-2012 में आर्थिक सुधार के बाद ये बढ़कर 8.2 हो गया था। तो इससे पता चलता है कि आर्थिक सुधारों में देश में तरक्की हुई, लेकिन कृषि क्षेत्र में ज़्यादा तरक्की नहीं हो पाई। इसका जो सुधार थे उसका लाभ कृषि क्षेत्र को नहीं मिल पाया। जहां औद्योगिक क्षेत्र में उतार चढ़ाव हुए, वहीं सेवा क्षेत्र में बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई। सेवा क्षेत्र का मतलब हो गया बैंकिंग, आपका स्कूल, आपके हॉस्पिटल, आपके इंश्योरेंस, जहाँ पर लोग एक दूसरी सेवा करते हैं और उसके बदले में उनको उसके बदले में धन प्राप्त होता है। तो सेवा क्षेत्र में काफ़ी वृद्धि हुई और उसके बाद 2012-15 में और 1991 के बाद होने वाली वृद्धि में धीरे-धीरे रुकावट भी आ रही थी बीच-बीच में। जहां तक 2013-14 की बात है तो कृषि दर में बढ़ोतरी आई और उसके बाद बाद में यह वृद्धि दर ऋणात्मक होगी, अर्थात बाद में वृद्धि दर में कमी आई। सेवा क्षेत्र में ऊंची दर बनी रही, जो 14 और 15 में घरेलू सकल उत्पाद वृद्धि से भी अधिक थी, अर्थात 9.1 की वृद्धि हुई, जो बहुत ज़्यादा थी भारत में सेवा क्षेत्र में। औद्योगिक क्षेत्र में पहले आरंभ में काफ़ी वृद्धि हुई, लेकिन बाद में 2012-13 में गिरावट आई और उसके बाद ये गिरावट लगातार चल रही है। तो अर्थव्यवस्था के खुलने से, मतलब अपने देश में पहले संरक्षणवाद की नीति थी उन्नीस सौ इक्यानवे तक, जिसमें विदेशी कंपनियों के लिए सारे बाजार लगभग बंद थे। तो वर्ल्ड बैंक और wto के दबाव में आकर भारत सरकार ने उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था को कई देशों के लिए खोल दिया, जिससे विदेशी निवेश भारत में हुआ, काफी वृद्धि हुई और इसमें प्रत्यक्ष और संस्थागत विदेशी निवेश दोनों सम्मिलित हैं। उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में 100 मिलियन अमेरिकन डॉलर से ज़्यादा ऊपर का निवेश हुआ और 2017-18 में 30 बिलियन डॉलर के आसपास निवेश पहुंचा। निवेश का मतलब होता है बाहरी देश की कंपनियों द्वारा हमारे देश में धन लगाना, फैक्ट्रियां लगाना, उद्योग स्थापित करना। उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में 6 बिलियन अमेरिकन डॉलर से बढ़कर 2018-19 में 413 बिलियन डॉलर हो गया। और भारत विदेशी विनिमय रिजर्व बैंक का सातवां सबसे बड़ा धारक माना जाता है 2011 में। मतलब भारत के पास विदेशी मुद्रा जो आपका रिजर्व बैंक में रखी जाती है वो भी काफ़ी जमा है इस वक्त, मतलब काफ़ी धन में बढ़ोतरी हुई। भारत में वाहन, कल पुर्जे, इंजीनियरिंग उत्पाद, सूचना प्रौद्योगिकी उत्पादों, वस्त्र आदि का सफल निर्यात के रूप में विश्व बाजार में अपनी धाक जमाई है भारत ने और बढ़ती हुई कीमतों को भी नियंत्रण रखा है। अर्थात भारत ने कल पुर्जे, इंजीनियर, सूचना प्रौद्योगिकी में नाम कमाया। IT के क्षेत्र में भारत ने बहुत ज़्यादा तरक्की की है और वस्त्र निर्यात में भी। दूसरी ओर सुधार कार्यक्रम द्वारा देश में अनेक मूलभूत समस्याओं का समाधान भी खोज पाने में कुछ क्षेत्रों में विफलता भी मिली, जिसकी कड़ी आलोचना भी भारत में की गई है। ये समस्या खासकर रोजगार सर्जन है कि देश में जब आर्थिक विकास बढ़ा और विदेशी कंपनियों ने आके भारत में कई सारे उद्योग लगाए, उसके बाद भी रोजगार भारत में नहीं बढ़ पाया। कृषि, उद्योग, आधारभूत सुविधाओं और राजकोषीय प्रबंध आदि में भी सुधार नहीं हो पाया। यद्यपि सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि हुई, फिर भी अनेक विद्वानों इस बात से, से सहमत हैं कि देश में रोजगार के पर्याप्त अवसर का सृजन नहीं हुआ, मतलब उनका विकास नहीं हो पाया, जिसके कारण आज भी भारत में बहुत ज़्यादा मात्रा में बेरोजगारी है। कृषि में सुधार सुधार कार्यक्रम का कोई लाभ ज़्यादा कृषि क्षेत्रों में नहीं हो पाया, जिससे कृषि की जो संवृद्धि दर है वो कम होती चले गई।
सुधार अवधि में कृषि क्षेत्रों में सार्वजनिक व्यय, विशेषकर आधारित संरचना, सिंचाई, बिजली, सड़क निर्माण आदि व्यय में काफ़ी कमी आ गई है। हरित क्रांति से जो लाभ हमें मिला था वो धीरे धीरे समाप्त होने लगा है। उत्पादन लागत बढ़ रही है, जिसका छोटे और सीमांत किसानों पर गंभीर प्रभाव पड़ रहा है और आजकल वो कई लोग ऋण लेते हैं और फिर चुका नहीं पाते तो आत्महत्या भी करते हैं। इसके साथ साथ कृषि उत्पादों उत्पादकों पर आयात शुल्क में कटौती, कम न्यूनतम समर्थन मूल्य और इन पदार्थों के आयात पर परिणात्मक प्रतिबंध हटाए जाने के कारण इस क्षेत्र में कई बदलाव हुए हैं, जिससे भारतीय किसानों को अब विदेशी लोगों से डायरेक्ट प्रतिस्पर्धा करनी पड़ रही है, जिससे प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है, क्योंकि विदेशी अनाज भारतीय अनाज की तुलना में काफ़ी सस्ता होता है। दूसरी तरफ उत्पादन व्यवस्था निर्यात मुखी हो रही है। अधिकतर अब सरकार दबाव डाल रही है उत्पादकों पर कि आयात की बजाय निर्यात को बढ़ावा दे। निर्यात को बढ़ावा देने का मुख्य उद्देश्य क्या है? विदेशी मुद्रा की प्राप्ति। आंतरिक उपभोग की खाद्यान्न फसलों के स्थान पर अब लोग निर्यात के लिए नकदी फसल पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। कहने का मतलब है आज लोग गेहूं, चावल जो हमारे देश की मुख्य फसल है उसके स्थान पर चीनी, पटसन और आपके जो दूसरे जिनसे उनको अधिक लाभ होता है उसका उत्पादन कर रहे हैं, जैसे तेलों का और बागवानी हो गया, इस प्रकार के जिनसे वो अधिक मात्रा में अपनी वस्तुओं को निर्यात करें। तो इससे देश में जो खाद्यान्न है उसमें कमी आ रही है और कीमतों में बढ़ोतरी हो रही है। उद्योगों में सुधार, औद्योगिक संवृद्धि की दर में कुछ शिथिलता आई है, कुछ कमी आई है, विकास दर कम हुई है। यह औद्योगिक उत्पादकों की गिरती हुई मांग के कारण है। मतलब जब मांग कम होगी तो उत्पादन अपने आप घटेगा। मांग में गिरावट के कई कारण जैसे सस्ते आयात, आधारिक संरचना में अपर्याप्त निवेश और वैश्वीकरण की व्यवस्था में विकासशील देशों को अपनी अर्थव्यवस्था को विकसित देशों की वस्तु और पूंजी प्रवाह को प्राप्त करने के लिए खोल देना। अर्थात सस्ते आयात के कारण भी अपने देश को नुकसान हो रहा है कि यहाँ जो हम वस्तु बनाते हैं उनकी लागत ज़्यादा आती है तो लोग उसे नहीं खरीदते, उसके बदले उस वस्तु को खरीदते हैं जो सस्ते होते हैं। जैसे तुमने देखा होगा चीनी मोबाइल हो गए, चीनी खिलौने हो गए, वो हमारे देश की तुलना में बहुत सस्ते हैं, उनकी टेक्नोलॉजी बहुत सस्ती है, जिसके कारण आज हमारे देश में मोबाइल उद्योग हो, लैपटॉप हो और कई ऐसी चीज़ें हैं जो हम विदेशों से मंगाते हैं, जबकि हम अपने देश में उनको बना सकते हैं। इसी प्रकार विकसित देशों द्वारा क्या करा, विकासशील देशों और गरीब देशों को मजबूर किया गया कि अपने यहाँ के बाजार के दरवाजे खोले ताकि उनका बना हुआ माल इन देशों में आसानी से बिक सके और वो यहाँ लाभ कमा सके। तो विकासशील देशों बाध्य हुए अपने बाजार खोलने के लिए और उनको आयातित वस्तुओं से प्रतिस्पर्धा करनी पड़ी विकसित देशों के उद्योगों से, जिससे उन्होंने एक प्रकार का खतरा मोल लिया। सस्ते आयातों से क्या होगा कि धीरे धीरे जो अपना घरेलू बाजार होगा वो समाप्त हो जाएगा और उससे क्या होगा कि हमारे देश के जो अपने उद्योग हैं वो धीरे धीरे समाप्त होने से रोजगार की कमी, कई सारी चीजें हो जाएंगी। विनिवेश। प्रतिवर्ष सरकार सार्वजनिक उद्यमों में विनिवेश के कुछ लक्ष्य निर्धारित करती है। वर्ष दो हज़ार इक्यानवे बयानवे में उसने विनिवेश द्वारा 2500 करोड़ रुपए जुटाने का लक्ष्य रखा। सरकार द्वारा लक्ष्य से 3040 करोड़ रुपए अधिक जुटाने में सफल रही। इसी प्रकार 2017-18 में एक लाख रखा गया और जो बढ़कर बाद में एक लाख सत्तावन करोड़ से अधिक रहा। आलोचकों का कहना है कि कई जो हमारे अर्थशास्त्री उन्होंने आलोचना करी है कि सार्वजनिक उपक्रमों की जो परिसंपत्तियों को सरकार ने औने पौने दामों में निजी व्यापारियों को बेचा है, उससे देश को बहुत अधिक नुकसान हुआ है। दूसरे शब्दों में आ, सरकार को बहुत घाटा उठाना पड़ा है। साथ ही विनिवेश से प्राप्त राशि का उपक्रमों मतलब जो हमारे उद्योग हैं के विकास के लिए प्रयोग ना किया गया और ना ही सामाजिक आधारित संरचना के निर्माण में खर्च किया गया। यह राशि सरकार के बजट के राजस्व घाटे को कम करने में की गई, जिससे कि बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। क्या हम समझते हैं कि इस परिसंपत्ति को बेचने से आ, हमारे लिए कोई अच्छा रास्ता था? मैं तो ये कहूँगा कि परिसंपत्ति को सस्ते दामों में बेचना सरकार का फैसला गलत था। इससे बहुत सारे हमारे लोग बेरोजगार हुए और देश में नए उद्योग स्थापित नहीं हो पाए। सुधार और राजकोषीय नीति। आर्थिक सुधारों ने सामाजिक क्षेत्रों में सार्वजनिक व्यय की वृद्धि के विशेष रूप से रोक लगा दी है। इस अवधि में कर घटाकर कर वंचन नियंत्रण कर राज्यों से संग्रह बढ़ाने की नीति के लिए ज़्यादा प्रभाव नहीं मिल पाया। मतलब अब सरकार अधिक मात्रा पे कर नहीं लगा सकती, जिससे सरकार की जो आय का स्रोत था कर, उससे अब सरकार को अधिक आय नहीं हो पा रही है। इसी इसी तरह सीमा शुल्क था, जिसमें सरकार अपनी मर्जी से अधिक मात्रा में टैक्स लगा देती थी बाहर से आयातित वस्तुओं पर, लेकिन अब उस पर भी सरकार अधिक मात्रा पर टैक्स नहीं लगा सकती है और राजस्व नहीं जुटा पा रही है, क्योंकि भारत ने W T O world trade organisation के साथ संधि पर हस्ताक्षर किए हैं कि वो अनावश्यक कर नहीं लगा सकते, ना बढ़ा सकते हैं। विदेशी निवेश आकर्षित करने के लिए निवेशकों को कई प्रकार के कर प्रोत्साहित दिए गए, अर्थात कई विदेशी कंपनियों को करों से छूट दी गई ताकि वो हमारे देश में उद्योग लगा सकें। तो इसका एक तो लाभ ये हुआ कि हमारे देश में उद्योग लगे, लेकिन दूसरी हानि यह हुई कि सरकार के जो आय होना था करों के माध्यम से वो नहीं हो पाया, तो सरकार को राजस्व नहीं मिला, जिसका नकारात्मक प्रभाव हमारे देश पे और हमारी अर्थव्यवस्था पे पड़ रहा है। निष्कर्ष, उदारीकरण, निजीकरण की नीतियों के माध्यम से वैश्वीकरण के लिए भारत सहित अनेक देशों पर इसका सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रभाव पड़ा है। किसी देश में पॉजिटिव ज़्यादा पड़ा है, किसी में नेगेटिव। तो कुछ विद्वानों का विचार है कि वैश्वीकरण का एक सुअवसर था भारत के लिए, इसका लाभ भारत ने उठाया, भारत की आर्थिक वृद्धि हुई और सकल घरेलू उत्पाद उत्पाद में भी वृद्धि हुई और भारत की जो उद्योग थे उन्हें विश्व के बाजारों में पहुँचने का बेहतर अवसर मिला। नई तकनीक का उन्होंने उपयोग किया, विकासशील देश के बड़े उद्योगों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महत्वपूर्ण बनने का भी अवसर प्राप्त हुआ। लेकिन दूसरी ओर जो हमारे आलोचक हैं, जो इस नई ट्रीटी और का विरोध करते हैं उदारीकरण का, वो कहते हैं ये केवल अमीर देशों द्वारा विकासशील देशों की आंतरिक बाजार पर कब्जा करने की साजिश है। अर्थात अमीर देश विकासशील देशों के बाजारों पर कब्जा करना चाहते हैं और लाभ कमाना चाहते हैं। इनके अनुसार वैश्वीकरण से गरीब देशवासियों का कल्याण ही नहीं वरना उनकी पहचान भी खतरे में पड़ गई है। और यह भी बताया जा रहा है कि बाजार प्रेरित वैश्वीकरण के कारण कई देशों और जन समुदायों के बीच खाई और विस्तृत हो रही है। अमीर देश और अमीर, गरीब देश और गरीब होते जा रहे हैं। भारत के परिप्रेक्ष्य में हम कहेंगे कि हमने अनेक अध्ययन और उसका निष्कर्ष निकाला कि भारत के 1990 का जो वित्तीय संकट था वो बहुत ही भीषण था, जिसके कारण भारत को बाध्य होना पड़ा नई नीति अपनाने के लिए। और इसका जो लाभ मिलना चाहिए था वो पूरे समाज को ना मिलके केवल अमीर लोगों को ज़्यादा इसका लाभ मिला और उच्च आय वर्ग की आमदनी बढ़ी, उनका उपभोग का स्तर बढ़ा, लेकिन जो मध्यम वर्ग और गरीब वर्ग हैं उन क्षेत्रों में ज़्यादा विकास नहीं हो पाया। अर्थात जो वृद्धि का दर है वो केवल अमीर वर्गों तक ही सीमित रहा। और कुछ क्षेत्र जैसे दूरसंचार, सूचना प्रौद्योगिकी, वित्त, मनोरंजन, पर्यटन, परिचर्चा, सेवाएं, भवन निर्माण, व्यापार आदि, इन क्षेत्रों में तो काफ़ी विकास हुआ, लेकिन कृषि विनिर्माण क्षेत्रों में देश को ज़्यादा विकास नहीं मिल पाया, लोगों को रोजगार नहीं मिल पाया। आज भी कई सारे लोग बेरोजगार हैं। तो अंत में हम यही कहेंगे कि वैश्वीकरण, उदारीकरण, निजीकरण की नीति को उन्नीस सौ इक्यानवे में सरकार द्वारा अपनाया गया, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में मुद्रा, विदेशी मुद्रा का संकट भारत के आ गया था। उस संकट को दूर करने के लिए भारत सरकार ने वर्ल्ड बैंक और आपका wto के साथ एक संधि पर हस्ताक्षर किए और जिससे हमारे देश में 1991 के बाद आर्थिक सुधार किए गए, जिसके कारण संरक्षणवाद की नीति को हटाया गया और उसके स्थान पर मुक्त व्यापार, ओपन ट्रेड व्यवस्था को अपनाया गया, जिसके कुछ लाभ हुए और कुछ जगह क्षेत्रों में हानि हुई, खासकर सेवा क्षेत्रों में और उद्योगों में थोड़ा इसका लाभ मिला। उसमें हमारे जो सकल घरेलू उत्पाद है जीडीपी, उसमें अच्छी वृद्धि हुई, लेकिन कृषि क्षेत्रों को इससे लाभ नहीं मिला, जो हमारे लिए एक प्रश्न चिन्ह है कि कृषि क्षेत्रों का भी विकास होना बहुत जरूरी है। तो ये था भारत का उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद आर्थिक सुधारों का विकास की समीक्षा।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।